Hi guys, this is Ayush and welcome back to the channel. आइए देख लेते हैं कौन से वो सेक्टर्स है, कौन से वो स्टॉक्स हैं जो कि इस वीक निफ्टी और मार्केट को आउट परफॉर्म कर सकते हैं। कुछ सेक्टर्स में काफी बेहतरीन चार्ट पैटर्न्स बने हुए हैं, एक एक करके चेकआउट करेंगे। क्विकली अगर अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया, make sure to join it, description box में लिंक डाल दूंगा। मिड वीक जो भी अपडेट्स होते हैं, चाहे वो breakout stocks हो, मार्केट में कोई सिनेरियो चेंजेस हो, सेक्टर्स में कोई चेंजेस हो, सारे वहां पे आपको देखने को मिल जाते हैं, वहां से आप ज्वाइन करके रख सकते हैं। स्टार्ट करते हैं एनालिसिस। सबसे पहले निफ्टी से स्टार्ट करेंगे। निफ्टी की जो लास्ट क्लोजिंग है 24,500 के आसपास हमें देखने को मिली है। अभी यहाँ पे निफ्टी थोड़ा सा डाइसी सिचुएशन में है। देखिए यहाँ पे पैटर्न क्या है ना, प्राइस एक बार ऊपर जाने के बाद ये रनिंग करेक्शन में चला गया था, तो यहाँ पे उसके बाद एक फिर से ट्रेंड आया था। यहाँ पे भी मुझे एक रनिंग करेक्शन ही दिख रहा है, लेकिन इसके बाद ये ऊपर जाएगा या फिर ये जैसा कि 20 और 50 का जो बैंड है उसको पास करने के लिए थोड़ा सा और साइड में जाके हल्का फुल्का नीचे आके फिर यहां से स्टार्ट करेगा। दोनों में एक थोड़ा सा कंफ्यूजन है because कुछ सेक्टर अभी ब्रेकआउट के वर्ज पे हैं। जैसे कि अगर आप मेटल देखेंगे तो मेटल और पीएसयू बैंक्स, ये दोनों जो सेक्टर है ना वो अभी तक निकले नहीं है। ये जो रैली हुई है इसमें बिल्कुल भी पार्टिसिपेट नहीं की है। यहां से लेकर अगर आप यहां तक देखेंगे 2000 पॉइंट के निफ्टी के रैली में ये दोनों सेक्टर बिल्कुल साइडवेज खड़े हुए थे अभी तक, तो ये निकलने के कगार पे हैं। कुछ सेक्टर ऑटो जैसे ओवरबॉट हो चुके हैं, कुछ सेक्टर अभी जस्ट निकले हैं, जैसे कि IT आपने देखा लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे एक अच्छा आपको ब्रेकआउट देखने को मिला है, जो 3 साल का कंसोलिडेशन था IT का करेक्शन था, उसका ब्रेकआउट देखने को मिला है, तो IT participate कर सकता है। तो थोड़ा सा डाइसी सिचुएशन है। इस केस में हम कर क्या सकते हैं, अगर let's say कि जो लास्ट क्लोजिंग सेशन है ना, इसका आप कैंडल पर थोड़ा सा नजर बना के रखें। ये कैंडल का लो अगर क्रॉस करता है तो समझ लो कि कम से कम फिर अभी ये 23,900 का लेवल तो टेस्ट करने आएगा, फिर वहां से धीरे-धीरे ऊपर जाएगा। तो उसके लिए हम प्लान करेंगे। अ, ये जो कैंडल इसका लो मैं आपको बता दूं तो 24,400 का लो है। अभी जो लास्ट क्लोजिंग है 24,500 है, तो सौ सवा सौ पॉइंट यहां से अगर ये तोड़ता है, ये कैंडल खत्म होती है नीचे के साइड, इसके नीचे आने लगता है, तो समझ लो कि फिर जो आपका 20 मूविंग एवरेज है या फिर थोड़ा बहुत उसके नीचे आने की कगार पे है ये। तो निफ्टी को देखने की कुछ खास अभी जरूरत मुझे दिख नहीं रही है। सेक्टर वाइज अगर आप देखेंगे थोड़ा सा बेटर रहेगा। मैं आपको क्विकली स्टॉक्स बता देता हूँ। यहाँ पे आपको स्टॉक्स इतने देख के डरने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे कुछ सेक्टर्स हैं उसके अकॉर्डिंग मैंने लिया हुआ है। अ, सबसे पहले तो दो तीन मिसलेनियस स्टॉक हैं, उनको आप देख लें। उसके बाद तीन सेक्टर मेरे पास हैं जो कि मैंने अपने वॉच लिस्ट में रखा हुआ है अगले लेट से कि 20 दिनों के लिए, क्योंकि इस 20 दिन में ना ट्वेंटी थर्ड को एक हमारा यूनियन बजट है, एक बड़ा इवेंट है। तो उसके वजह से आप ऐसा कोई प्लान करें कि एक वीक का दो वीक का प्लान करना है जिसके बीच में आपका ये आ गया ट्वेंटी थर्ड, तो थोड़ा सा दिक्कत हो जाएगा। बजट के दिन कई बार बहुत ज्यादा वोलेटिलिटी होती है, जैसे कि आपको ये सारे इलेक्शन के कैंडल दिखे थे ना, कई बार बजट में ऐसे कैंडल भी बनते हुए हैं, तो हो सकता है पाँच सात परसेंट नीचे जाए फिर ऊपर आ जाए। तो बेटर है कि थोड़ा सा पोजिशनल व्यू बना के चलो, बीस पच्चीस दिन का थोड़ा सा बेटर रहेगा, ठीक है। सेक्टर्स की बात कर लें, यहाँ पे ये देखो, यहाँ पे दो स्टॉक्स मिसलेनियस हैं, तीन स्टॉक जो है आपके सामने आईटी के हैं एंड यहाँ पे तीन चार स्टॉक जो हैं ये बिल्कुल भी सारे नहीं लेने, मैं आपको बार बार बता रहा हूँ। ये जो है ना मैंने आपको सेक्टर समझाने के लिए बस यहाँ पे रखा हुआ है, बाकी यहाँ पे ऑयल एंड गैस है। तो कौन कौन से हो गए, आईटी हो गया, यहाँ पे आपके पास पीएसयू बैंक्स हो गया, जो कि आपको पता है कि जब भी बजट आता है उसका एक लीड ये रहता है, इसमें काफी हलचल रहती है, तो इसको थोड़ा सा आप ध्यान में रखेंगे। काफी दिनों से साइडवेज भी चल रहा है, अभी चार्ट पर हम चलेंगे थोड़ा सा, ठीक है। उसके बाद ये गवर्नमेंट कंपनियां हैं, गेल हो गया, बीपीसीएल हो गया, आईओसी हो गया, ये सारे ऑयल एंड गैस की कंपनियां हैं, इन पे आपको नजर बना के रखना है। बाकी एक एक करके एनालाइज करना शुरू करते हैं फटाफट से। यहाँ पे देखिए सबसे पहला हमारे पास इंडिया सीमेंट है। इंडिया सीमेंट में अगर आप देखेंगे ब्रेकआउट और रीटेस्ट का सेटअप यहाँ पे क्लियरली दिख चुका है। ये आपके सामने एक लेवल था, प्राइस इसको कई बार रजिस्ट किया, फाइनली यहाँ पे एक बड़ी कैंडल से ब्रेकआउट किया जो कि हमें चाहिए होता है। प्लस ये कैंडल वॉल्यूम से सपोर्टेड है। अगर आप दूर दूर तक देखेंगे 2022 21 जहां भी दूर दूर तक ये वॉल्यूम आपको नहीं है, ये आपका एवरेज वॉल्यूम से 10x 20x भी आप कह सकते हैं, उतना यहाँ पे वॉल्यूम स्पाइक है। तो डेफिनेटली यहाँ पे सस्टेन भी किया हुआ है दो वीक से। प्लस अगर आप इनसाइड कैंडल बार फॉलो करते हैं तो यहाँ पे एक बड़ी मदर कैंडल है, उसके अंदर एक छोटा सा ये रेड कैंडल बना हुआ है जिसको आप बेबी कैंडल बोलते हो। यहाँ पे फाइनली ब्रेकआउट भी होने वाला है। तो जो लोग सेफ खेलना चाहते हैं, एक बार ये जो इनसाइड कैंडल का बार है निकल जाने दो, इसके ऊपर ये निकलता है तो आपको सिंपल सा पता है ये आपका हो गया स्टॉप लॉस, इनसाइड कैंडल का जो ये बार होता है उसके नीचे, और इसके अगेंस्ट में टारगेट जितना भी ये होगा, लेट्स से ये एट टू टेन परसेंट मान लीजिए है, उसके अगेंस्ट में आपको ट्वेंटी परसेंट ईजिली मिल जाएगा ऊपर के साइड पे। क्योंकि ये मंथली और वीकली का ब्रेकआउट है तो इसको आप इन्वेस्टमेंट के लिए भी ले सकते हैं, पोजिशनल के लिए भी ले सकते हैं। स्विंग के लिए एक हफ्ते के लिए थोड़ा सा अवॉइड कीजिएगा। पंद्रह दिन टाइम फ्रेम अगर है आपका, बीस दिन है तो डेफिनेटली इसको चेक करेंगे। सेकंड है आपके पास कैंटाबिल रिटेल, ठीक है, ये वुल्स में काम करते हैं, इनका मैन्युफैक्चरिंग का बिजनेस है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये एक फाइनली ब्रेकआउट आपको देखने को मिला है। स्मॉल कैप कंपनी है। ये वीकली टाइम फ्रेम का चार्ट आपके सामने मेरे लगा रखा है। यहाँ पे प्राइस वन टू थ्री तीन बार रजिस्ट किया था रेजिस्टेंस पे, जो रेजिस्टेंस था 275 का। उसके बाद यहाँ पे फाइनली एक अच्छा ब्रेकआउट, बहुत ही प्यारा ब्रेकआउट आपको देखने को मिला है। प्लस यहाँ पे जो वॉल्यूम में बिल्डअप होता है, जो हमें चाहिए होता है, वो भी यहाँ पे मौजूद है। ये जो वॉल्यूम का बिल्डअप है ना, वो आपको इंक्रीजिंग ऑर्डर में आया हुआ है, और जो लास्ट ब्रेकआउट कैंडल में उसमें भी वॉल्यूम बहुत ही प्यारी है, तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आ रहा है। अगर 290 के आसपास अगर आप प्लान कर रहे हो तो आपको पता है कि जो वॉल्यूम वाली कैंडल होती है, जो ब्रेकआउट कैंडल है जिसमें सबसे ज्यादा वॉल्यूम है, बार बार मैं रिपीट करता हूं, अगर आप इसके नीचे रख पाए, जो कि इसमें थोड़ा सा बड़ा है लेकिन फिर भी सात आठ परसेंट भी चल जाएगा यहाँ पे, लेट से कि इसके नीचे आप डाल दें तो सेफ रहेगा 270 के आसपास या फिर 268 के आसपास। उसके अगेंस्ट में टारगेट यहाँ पे ओपन है, ये मत सोचना कि यहाँ जाके वापस से रुकेगा, हालांकि आपको 316 पे एक रेजिस्टेंस दिख रहा है, लेकिन बिल्कुल भी नहीं रुकेगा यहाँ पे। जिस हिसाब से निकाला हुआ है ना, ऐसे स्टॉक यूजुअली पूरा क्रॉस करते हैं डायरेक्टली, इसको भी ब्रेकआउट करेगा एक साथ। हो सकता है दो चार दिन यहाँ पे साइडवेज हो, अपने ऑल टाइम हाई को रिस्पेक्ट करे, थोड़ा सा आपको शो करे कि यहाँ पे अटक रहा हूँ, लेकिन निकाल देगा इसको, ठीक है। तो उसको उस अकॉर्डिंग लेंगे, ये मत सोचना कि हमारा स्टॉप लॉस बड़ा हो गया, अगर टारगेट ऊपर छोटा है, ऐसा नहीं है, टारगेट आपको काफी बड़े मिल सकते हैं यहाँ पे अगर आप पोजिशनल जाना चाहें तो। अभी आ गया हमारे पास सेक्टर वाइज, फटाफट से हम देखते हैं। सबसे पहला हमारे पास आईटी सेक्टर है, जो कि आपको पता है आईटी सेक्टर अभी पाँच परसेंट का इटसेल्फ सेक्टर ने ब्रेकआउट किया हुआ है, बड़ी कैंडल पाँच परसेंट की बना के, तो इसमें आपको एक फॉलोअप देखने को मिल सकता है, क्योंकि लार्ज कैप आईटी में ज्यादा हैं और यूएस मार्केट को भी थोड़ा सा आईटी देख के चलता है। कभी कभार नैस्डैक गिर जाता है तो हमारा आईटी भले ही कितना अच्छा सेटअप हो लेकिन उसको गिरना होता है, मतलब फॉलो करते हैं, तो उस तरीके से थोड़ा सा ध्यान रखना। मैं बोलूंगा एलोकेशन आईटी में थोड़ा सा कम रखेंगे, थोड़ा सा परेशान भी कर सकता है, लेकिन फिर भी अगर इतना बड़ा सेक्टर में हमें ब्रेकआउट देखने को मिला तो हम इसको नकार नहीं सकते हैं, लेके चलना पड़ेगा हमें, ठीक है। तो यहाँ पे ये ब्रेकआउट का लेवल था, आइनॉक्स वाइंड है, इसको अगर आप देखें तो वन सेवेंटी के आसपास क्लोजिंग हमें देखने को मिली है। अब साफ साफ आपको दिख रहा है कि आपका स्टॉप लॉस कहाँ पे है, ठीक है। ये जो कैंडल इसके नीचे आप आराम से डाल सकते हैं। अगेंस्ट में टारगेट आपके सामने कम से कम दो सौ तो ये जाने ही रहा, ठीक है। तो दो सौ के आसपास आपका टारगेट हो गया। अगेंस्ट में स्टॉप लॉस आपका ये बिल्कुल ही क्लियर दिख रहा है, प्राइस ही ऊपर गया था, यहाँ पे कंसोलिडेशन फेज है, कंसोलिडेशन के बाद ये ब्रेकआउट हुआ है। ब्रेकआउट कैंडल में वॉल्यूम भी अच्छा है, कंसोलिडेशन जो कैंडल था चार पांच वीक का उसमें वॉल्यूम बिल्कुल ना के बराबर है। तो ये जो कैंडल इसके नीचे हम अपना सेफ स्टॉप लॉस प्लान कर सकते हैं। टारगेट आपका जो मैंने बता दिया दो सौ तो कम से कम राउंड नंबर जो वहां तक तो बिल्कुल ही जाएगा जिस अकॉर्डिंग ये ब्रेकआउट हुआ है, ठीक है। तो फर्स्ट आपके पास आइनॉक्स वाइंड हो गया। सेकंड यहाँ पे बिरला सॉफ्ट, बिरला सॉफ्ट भी बड़ा प्यारा पैटर्न बनाया हुआ है, क्लियर दिख जाएगा। यहाँ पे ब्रेकआउट और रिटेस्ट का सेटअप है, ये रहा, ठीक है। अभी यहाँ पे ब्रेकआउट और रिटेस्ट का सेटअप बिल्कुल ही क्लियर आपको दिख रहा है। नाउ यहाँ पे करंट प्राइस पर अगर आप लेते हैं तो आपको स्टॉप लॉस आपका बिल्कुल क्लियर आपके सामने, ये आपके सामने एक दो तीन वैलिड टच पॉइंट हो गए आपकी लाइन की, ट्रेंड लाइन की। उसके बाद यहाँ पे ब्रेकआउट आपको देखने को मिला था, लेकिन इसमें वॉल्यूम नहीं था इसलिए इसको इग्नोर किया गया। अभी यहाँ पे क्योंकि वॉल्यूम आ चुका है, क्योंकि प्राइस ने यहाँ से निकालने के बाद एक रिटेस्ट कर लिया है और उसके बाद यहाँ पे फाइनली क्लोजिंग जो है वो स्ट्रांग हो चुकी है। तो इस कैंडल को देखते हुए हम इस पॉइंट पर अगर हम सोचते हैं इसको लेने का, स्टॉप लॉस आपके सामने बिल्कुल ही क्लियर दिख रहा है। इसके अगेंस्ट में टारगेट धीरे धीरे जो भी आपके सामने नेक्स्ट रेजिस्टेंस ऑल टाइम हाइज के वो रख सकते हैं। एट ट्वेंटी, एट फोर्टी के आसपास मेरे ख्याल से ऑल टाइम हाई है, तो वहां पे रख के प्लान करके चल सकते हैं, ठीक है। थर्ड हमारे पास न्यूजन, न्यूजन सॉफ्टवेयर टेक। अभी यहाँ पे इसमें ब्रेकआउट हुआ नहीं है, लेकिन ये वर्ज पे है। जो इसका ब्रेकआउट लेवल है ना वो कहीं ना कहीं वन जीरो फोर जीरो के आसपास है, ठीक है। वन जीरो फोर जीरो के आसपास है। जो कल की कैंडल है ना उसमें वॉल्यूम ठीक थी। अगर ये जो कैंडल है इसका हाई क्रॉस होता है वन जीरो फोर जीरो, अगर ये क्रॉस करते हैं ऊपर के साइड में तो आपको एक अच्छा ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। प्रीवियस जो एक दो तीन चार टच पॉइंट थे उसके ऊपर ये फाइनली एक बार निकाल देगा। एक घंटे की कैंडल क्लोजिंग का वेट कर जाना, आपको एक अच्छा ब्रेकआउट मिल जाएगा। स्टॉप लॉस आपको पता है वही पाँच से सात परसेंट लगनी है, आपके इधर कहीं आ जाएगा, ठीक है। तो पाँच सात परसेंट आप स्टॉप लॉस डाल के उसके अगेंस्ट में प्लान कर सकते हैं। नाउ सेकंड सेक्टर जो है ना जिसमें ब्रेकआउट अभी हुआ नहीं है, लेकिन अगर मैं आपको बोलूं कि ये ब्रेकआउट के बाद इसको हम देखेंगे तो फिर थोड़ा सा मामला फंस सकता है। क्यों?
क्योंकि ये जो सेक्टर है ना वो पीएसयू बैंक्स है, ये एक बार चलना शुरू करता है तो ये बीस-बीस परसेंट की कैंडल बनाते हुए चलता है। तो थोड़ा सा ध्यान देना, अगर आप सेफ खेलना चाहते हैं तब तो भाई आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा कि यहाँ पे एक बड़ी कैंडल बने पाँच सात दस परसेंट की तो हम लेंगे दस परसेंट कम से कम। लेकिन अगर आपको लेट से कि पोजिशनल के लिए दो महीने ढाई महीने के लिए कुछ प्लान करना है और उसमें आप ट्रांचेज में प्लान कर सकते हैं, हाफ क्वांटिटी या फिर थर्टी परसेंट अभी ले लिया, थोड़ा बहुत लेट से कंसोलिडेट किया, फिर निकलने की कोशिश किया, बाद में ले लिया, कंफर्मेशन आ गया, रिटेस्ट कर लिया तो फिर ले लिया। इस तरीके से अगर आप प्लान करना चाहते हैं तो मेरे ख्याल से बहुत ही सेफ बेट है। जाने के लिए बहुत कम है, आने के लिए इसमें स्काई इज द लिमिट, यहाँ पे ये वाला सवाल है, ठीक है। तो इसमें अगर आप देखेंगे तो चार स्टॉक हैं, बिल्कुल सेम पैटर्न बने हुए हैं, किसी एक को भी एनालाइज करेंगे तो काम हो जाएगा आपको। मैं आपको बताता हूँ, जैसे पहला आईओबी है, ठीक है, इसमें भी आपका क्या पैटर्न दिख रहा है, ट्वेंटी, फिफ्टी और हंड्रेड, ये तीनों स्क्वीज हो चुके हैं, हंड्रेड मूविंग एवरेज के आसपास ये सपोर्ट ले रहा है। अगर आप इसका प्रीवियस पैटर्न देखेंगे तो भी आपको बिल्कुल सेम दिखेगा, पहले भी इसमें सेम इस तरीके से ये चला करते थे, प्राइस नीचे आया, एक राउंडिंग बेस बनाया, यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ, फिर ऊपर निकला। यहाँ पे अगर आप देखेंगे प्राइस ही ऊपर निकला था, उसके बाद एक कंसोलिडेशन हुआ था, ट्वेंटी फिफ्टी पे इसने सपोर्ट लिया, फिर ऊपर निकला। मोर और लेस सेम पैटर्न यहाँ पे है। एक आपको ट्रेंड दिखा था, कंसोलिडेशन है, कंसोलिडेशन में इसने क्या किया है, ट्वेंटी, फिफ्टी और हंड्रेड तीनों को स्क्वीज करके एक बिल्कुल ही पास ला दिया है। तो यहाँ पे दो पॉसिबिलिटी हैं, अगर बजट में कुछ लेट से कि इनके फेवर में नहीं आता है तो होगा क्या, एक झटके से जैसे ये कैंडल बनी थी ना वैसे बनाएगा, मैक्सिमम ये 200 मूविंग एवरेज को टेस्ट करेगा और दो चार दिन के अंदर ये ऊपर निकल लेगा। लेकिन इसकी पॉसिबिलिटी कितनी है, मैं बोलूंगा दस परसेंट। अब बाकी पॉसिबिलिटी क्या है कि यहाँ पे थोड़ा बहुत साइडवेज और होगा, थोड़ा सा कंफर्मेशन का वेट करेगा, बजट जैसे ही आसपास आना शुरू होगा यहाँ से ये निकालना शुरू कर सकते हैं। लेकिन ये आपको इस वीक मैंने वॉच लिस्ट में क्यों दिया है, क्योंकि यहाँ पे आप थोड़ा सा नजर बना के रखेंगे। अगर गलती से भी आपको कोई दिखता है कि पांच परसेंट की कोई कैंडल यहाँ पे बन रही है तो इसको आप इग्नोर नहीं कर सकते, क्योंकि एक बार निकल गया तो हाथ में नहीं आएगा, ठीक है। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना। बाकी सेम स्ट्रक्चर है यूको बैंक के सेकंड, उसमें भी अगर आप देखेंगे बिल्कुल ही सेम है, बिल्कुल कॉपी पेस्ट चार्ट है दोनों का, है ना। उसके बाद third Indian bank, Indian bank में भी बिल्कुल सेम स्ट्रक्चर है, हालांकि ये तो निकलना भी शुरू हो चुका है, तो इसको आप करंट प्राइस पे थोड़ा बहुत देख भी सकते हैं। देखो यहाँ पे ना अगर मैं लाइन ड्रॉ कर दूं तो ये देखो छोटा टाइम फ्रेम पे पैटर्न पे अगर आप देखेंगे तो ये फाइनली थोड़ा सा निकाला भी है, तो इसको आप इस तरीके से देख सकते हैं। हाफ क्वांटिटी लेट से यहाँ पे निकलने के ऊपर आपने ले लिया, बाकी वेट करें। वेट करने के बाद क्या हो सकता है, दो चीजें हो सकती हैं। एक क्या होगा कि ये वापस से नीचे आ जाएगा और फिर से यहाँ पे कंसोलिडेट करने लग जाएगा दो चार पांच दिन के लिए, फिर निकालने की कोशिश करेगा, फिर निकलता है तो हाफ क्वांटिटी आपने फिर यहाँ डाल दी। इस तरीके से प्लान करना है। अगर आप चाहेंगे कि ब्रेकआउट होने के बाद तब तो इसमें थोड़ा सा लेट हो जाएगा, स्टॉप लॉस बड़े हो जाते हैं, है ना। फोर्थ आपका जो था महाराष्ट्र बैंक, बिल्कुल सेम कॉपी पेस्ट चार्ट है। देखो एक दो तीन, ये चार, बिल्कुल सेम चार्ट है ना। तो पीएसयू बैंक निकलेगा तो नो मैटर आप इसमें से कौन सा ले रहे हैं, सब चलेंगे। पहला पिक मेरा हमेशा होता है पीएसयू बैंक में आईओबी, ये बहुत बड़े-बड़े कैंडल बनाता है, ठीक है। तो आईओबी थोड़ा सा नजर बना के रखेंगे। बाकी महाराष्ट्र बैंक भी एक अच्छा कैंडिडेट है, इसको भी आप देख लेंगे। सेम स्ट्रक्चर है, आपका जो बैंड है 20, 50, 100 तीनों मूविंग एवरेज को इसने स्क्वीज कर दिया बिल्कुल। यहाँ पे 2-3 दिन का सवाल है, हो सकता है 2-3 दिन खड़ा कर दे, लेकिन इसको निकालना ये शुरू कर सकता है। लेकिन एक चीज है कि डायरेक्टली यहाँ पे बाइंग ना करें, थोड़ा सा इंतजार कर लें। अगर आपको कोई कैंडल ग्रीन दिख जाती है यहाँ पे, लेट से यहाँ पे एक कैंडल बनी 3 4 5% की, ठीक है, थोड़ा महंगा ही मिले, कंफर्मेशन चाहिए हमें, तो यहाँ पे लेट से 5% 4% की कोई, कोई कैंडल बन गई और यहाँ पे आपको थोड़ा सा वॉल्यूम दिख गया। अब यहाँ पे आप प्लान कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि आपके सामने यहाँ पे 6% 7% का स्टॉप लॉस हो गया, टारगेट आपके सामने बिल्कुल ओपन है। पहला तो ये ऑल टाइम हाई टेस्ट करेगा, लेकिन अगर इसने 6 महीने 7 महीने कंसोलिडेट कर रहा है तो आपको लगता है ये ऑल टाइम हाई पे रुकेगा? बिल्कुल नहीं, कभी भी नहीं रुकता। ये जो पीएसयू बैंक है यहाँ से चलना शुरू करते हैं तो कम से कम 40% दे के जाएगा, तो उस तरीके से प्लान करेंगे। अगर स्टॉप लॉस आपको 10% भी आए तो भी कोई बात नहीं है, क्योंकि इसके अगेंस्ट में 40% है भी तो, है ना। तो उस तरीके से इसको प्लान कर लेंगे। 4 बैंक हो गए और बाकी 3 जो है आपके सामने ऑयल एंड गैस, एक हो गया सबसे पहले तो गेल। गेल आपका बिल्कुल स्विंग के लिए जाएगा, अल्ट्रा शॉर्ट टर्म जिसको हम बोलते हैं, एक वीक 10 दिन का ट्रेड। यहाँ पे अगर आपको मैं अर्ली दिखा दूं, लेट मी स्विच, अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि प्राइस जो है ना एक ऑल टाइम हाई के आसपास कंसोलिडेट कर रहा है। ये आपका जो इलेक्शंस का कैंडल था उसका हाई था, उसके बाद यहाँ पे फॉल हुआ था, उसके बाद यहाँ पे सेम लेवल पे इसने एक बार रजिस्ट लिया है, सेकंड बार ऑलरेडी रजिस्ट ले चुका है। अब यहाँ पे आर्ली चार्ट में ही अगर 233 के ऊपर इसने निकाला एक घंटे का कैंडल, यहाँ पे अगर आपको यहाँ पे क्लोजिंग मिल गई तो इससे कोई अच्छी बात नहीं है। यहाँ पे आप आराम से प्लान कर सकते हैं। 5% का stop loss will be more than enough and target आपके लिए धीरे धीरे करके 8% 10% तक भी प्लान किया जा सकता है, ठीक है। ये हो गया फर्स्ट। सेकंड आपके सामने बीपीसीएल। बीपीसीएल भी यहाँ पे एक कैंडल की जरूरत है, इसको आप अभी वॉच लिस्ट में रखें। बाकी कोई भी चेंजेस हो गए आपको टेलीग्राम पे बिल्कुल अपडेट मिल जाएगा, वहां पे बिल्कुल आप ज्वाइन करके रख लेंगे, ठीक है। बीपीसीएल में एक बार के लिए थोड़ा सा वेट करेंगे, ये मैंने अपने वॉच लिस्ट में रखा हुआ है, अभी एक कैंडल की जरूरत है। अगर यहाँ पे एक कैंडल हमें ग्रीन मिलती है ना तो यहाँ पे कुछ बात बनेगी, यहाँ पे हम उसको एज अ बेस मान के उसके नीचे स्टॉप लॉस प्लान करेंगे। उसके बाद अभी अगर आप लेना चाहें तो बिल्कुल मैं बोलूंगा टेस्ट क्वांटिटी जिसको बोलते हैं कि आपने एक बार वाटर टेस्ट किया कितना गहरा है, ठीक है। तो 30% क्वांटिटी आपने यहाँ ले लिया, उसका स्टॉप लॉस आपने 100 जो आपको मूविंग एवरेज है, this is your 100 moving average, इसके नीचे आप प्लान करके रख लेंगे आपका स्टॉप लॉस। बाकी एक बार ग्रीन कैंडल बनेगी तो अनदर 30 क्वांटिटी हम वहां ऐड करेंगे, उसके बाद थोड़ा सा कंसोलिडेट करके फिर निकालेगा ये। तो प्राइस एक्शन देखने के बाद आपका 100% आपका जो एलोकेशन है वो ऐड हो जाएगा वहां पे। लास्ट स्टॉक जो है दैट इज आईओसी. अभी आईओसी इसको ना थोड़ा सा इग्नोर कर लेंगे, इसको हटा दीजिए आप। बाकी आप बीपीसीएल और गेल थोड़ा सा देख सकते हैं। लास्ट वीक स्टॉक जो थे वो थे बीईएल, ये चल ही रहा है, हमने यहाँ पे बात की थी, ये ऊपर निकल के अभी तीन चार परसेंट ऊपर खड़ा है। इसको आप 20 मूविंग एवरेज जो है ना इसके साथ धीरे धीरे ट्रेल कर सकते हैं। अभी ये मैक्सिमम क्या कर सकता है, जो आपका 20 मूविंग एवरेज है ये ऊपर हो गया ऑलरेडी, तो ये क्या, क्या करेगा, यहाँ तक आएगा, फिर यहाँ पे कंसोलिडेट करेगा, फिर ये ऊपर निकालेगा, फिर नीचे आएगा, फिर 20 मूविंग एवरेज ऊपर आ जाएगा, उसके साथ ही कंसोलिडेट करके फिर ये ऊपर निकालेगा। तो ये इस तरीके से ही चलते रहता है, ठीक है। तो इसको आप ट्रेल करेंगे मूविंग एवरेज के सहारे। सेकंड था ओएनजीसी, बहुत ही प्यारा पैटर्न था, इसने निकाला है, इस कैंडल पर हमने डिस्कस करा था, छह सात आठ परसेंट अभी भी ऊपर है। लेकिन इसमें अगर आप मंथली देखेंगे ना तब आपको समझ में आएगा कि क्या पकड़ा है आपने। अगर आपके पास ये ऑलरेडी है, ये देखो, ये है इसका मंथली चार्ट, ओएनजीसी का मंथली चार्ट अभी भी लेने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन अगर आप अभी आठ परसेंट ऊपर लेना चाहते हैं तो स्टॉप लॉस कम से कम दस से बारह परसेंट आएगा। जो मंथली ब्रेकआउट होते हैं ना वो आपको तीस से चालीस परसेंट देने का दम रखते हैं, लेकिन उसके अगेंस्ट में आपका जो स्टॉप लॉस है लेट्स से कि इस कैंडल के नीचे भी आ सकता है 275। अगर ये, ये जो मंथली कैंडल है 275, इसके नीचे स्टॉप लॉस डालना है तो ही लें, वरना मंथली चार्ट को थोड़ा सा अभी इग्नोर करें, ठीक है। एनटीपीसी इसमें ब्रेकआउट नहीं मिला है, लेकिन बहुत अच्छा चार्ट है। अभी जब भी 285, 385 के ऊपर आएगा, इसको भी आप देख लेंगे। ल्यूपिन में ब्रेकआउट यहाँ पे हुआ था, पाँच सात परसेंट अभी ऊपर है, इसको आप थोड़ा सा अब एग्जिट करके इस वीक में शिफ्ट कर सकते हैं। इस तरीके के सारे स्टॉक थे, कुछ इसमें से ट्रिगर हुए हैं, जैसे कि लॉरेस था, अभी यहाँ पे हमने डिस्कस करा था, इसको आप वेट करेंगे, आपका जो 20 मूविंग एवरेज है उसके नीचे अगर आएगा तो इसको आपको एग्जिट करना पड़ेगा। हिंदुस्तान यूनिलीवर बिल्कुल साइड में चला गया, अभी इसमें एंट्री ट्रिगर नहीं हुई है। इस तरीके से स्टॉक्स को आप देख लेंगे, सारे स्टॉक्स हमने एनालाइज कर लिए हैं। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होंगी। वीडियो पसंद आई, स्टॉक्स आपको एनालिसिस समझ में आ गई है तो वीडियो को डेफिनेटली लाइक करना ना भूलें। कोई भी डाउट है, कोई भी कंफ्यूजन है, कमेंट सेक्शन आपके लिए ओपन है, वहां पे आप डाल सकते हैं, रिप्लाई आपको मिल जाएगा। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye and thanks for watching.